निकालके मुझसे मिलने के लिए आए हैं पूरे देश के लिए आज सोनो सूद एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बन चुके हैं देश भर में जब भी जहां भी कोई मुसीबत में होता है तो एक सोनो सूद जी को मैसेज या ट्विटर या कोई फोन कॉल या मुझे पता चला है हजारों लोग इनके घर पे रोज पहुंचते हैं जो इनके पास जिस भी तरह की मदद चाहे वो मेडिकल मदद हो चाहे वो खाने की मदद हो चाहे वो किसी भी चीज की मदद हो किसम किसम की मदद लेने के लिए पहुंचता है उसको मदद मिलती है यह अपने आप में एक अजूबा है अपने आप में एक करिश्मा है कि जो इतनी सारी सरकारें नहीं कर पारी वो आज सोनो सूथ जी कर रहे हैं तो अभी इनके साथ काफी लंबी बाचित हुई हमने समझा इनके सारे जो काम उसके उपर काफी लंबी बाचित हुई जो काम यह कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं इतना बड़ा नेटवर्क इनोंने कैसे बनाया इतने रिसोर्स कैसे आए हमने दिल्ली सरकार में जो अच्छे काम चल रहे हैं उसके बारे में भी सोनु सूजी को हमने बताया एक जो अच्छा डवलप्मेंट है कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटॉर्ज नाम से कारेकरम अभी पाइलिट बेसिस पे चल रहा था अब कुछ दिनों के बाद इसको लाउंच किया जाएगा मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूं कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं वो बच्चे बहुत गरीब बैक्गराउंड से आते हैं उन बच्चों के परिवारों में उनको सही दिशा और गाइडन्स देने वाले लोग कम होते हैं मान लीजिए कोई बच्चा फैशन डेजाइनर बनना चाहता है कोई बच्चा सिंगर बनना चाहता है कोई बच्चा, कोई particular career, उसे पता नहीं होता, मैं कहां जाओं, किसके पास जाओं, कैसे जाओं, उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते हैं, ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से, जो पढ़े लिखे लोग हैं, कि आप आईए, सामने आईए, औ और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बچ्चे ले सकते हैं, आप उतने बच्चो को के mentor बनिये, तो उन से आप लगातार फोन पर बातचीत करते रहे हैं, उन को फोन पर आप गाईड करते रहे हैं, बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे, और कई कोई है जिसके साथ वो मन हलका कर लें तो वो बड़ा उसका अच्छा इंपक्ट पड़ता है तो देश के मेंटॉर कारेकरम के लिए सोनु सूजी हमारे ब्रैंड अमबसेडर बनने के लिए तयार हो गए है जिसके लिए मैं उनका बहुत-बहुत शुक्रियादा करता हूं उन Thank you so much Arvin Sir, Manik Sir, Raghur Bhai for giving me this opportunity कि आज मैं इस प्लैटफर्म के हूँ विजनरीज के साथ मैं सर को विजनरीज के साथ मैं सर को विजनरीज के बोलता हूं कि जब education का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमने हमेशा देखा है कि अगर education हो तो Delhi जैसी हो and I think it's very important कि हमारे देश म अगर growth तभी हो सकती है जब education का स्तर बढ़ेगा और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि डेली में किस level का changes आया है and all thanks to Sir for that. जब lockdown शुरू हुआ you know लाखों migrants के साथ लोगों के साथ जुड़े उनकी medical की problem देखी तो एक education एक बहुत बड़ा मुद्दा था पहले lockdown में करीबन 2,000 से 2,200 बच्चों को हमने बढ़ाया और अभी करीबन 20,000 बच्चों को you know as suit charity foundation हम लोग पढ़ा रहे हैं लेकिन जैसा अर पता नहीं कि क्या करना है मैं क्या करूं कई बार हमारे जो अच्छी families के माबाब होते हैं पढ़े लिखे होते हैं बता दें कि वह आपको engineer बना है doctor बना है MBA कीजे कोई भी कीजे लेकिन ऐसे बहुत सारे families हैं जिनको बताने वाला कोई नहीं है उनको एक रास्ता तो दे दिय आपने एक platform दे दिया अच्छा स्कूल दिया अच्छा सर दिया लेकिन उन्हें बताने वाला नहीं कि आप करें क्या दिशा कौन सी पकड़े तो उस समय हमें हो लोग जाहिए जो एक बहुत experience साथ में लेकर आते हैं जो आपके mentor बनते हैं जो आपको बताते हैं कि आप क्या क कर सकते हैं वो हर घर के अंदर कहीं नहीं एक mentor है लेकिन उसे पता नहीं है कि वो कैसे उन्तों पहुंचे सो मुझे लगता है कि आज दिली सरकार ने एक वो मोका दिया है आपको अच्छा काम करने का हम हमेशा मोलते कि यह मैं करना चाहता हूँ पहले मैं कुछ बन जाओं मै उस लाइक बन जाओं फिर मैं कुछ करूँगा मैं इस्टैब्लिश कर लूँ मैं अपना बिजनस इस्टैब्लिश करूँ यह मैं सिक्सेस्फुल हो तो मैं जाके मदद करने की कोशिश करूँगा पर मुझे लगता है कि यह जो platform है देश के mentors का यह वो platform है जहां पर कोई भी इनसान चाहे वो अभी भी जिंदीगी के वो पढ़ाव चड़ रहा है अपने आपको बनाने की कोशिश कर रहा है वो एक बच्चे का दो बच्चों का दस बच्चों का mentor बन सकता है उसे बता सकता है कि आप लाइफ में क्या करें क्या ना करें मरीश सर अभी मुझे से शेयर बन जाओ तो एंजिनरिंग करने चलेगे हम लोग लेकिन आज इतने जादा platform से इतने जादा evidence से और इतनी जादा रास्ते खुल गए हैं जहां पर लोगों को पता नहीं है पर लोग जो इन रास्तों से औरड़ी गुजर चुके हैं या कुछ सफर तै कर चुके हैं उन बॉक डान हुआ तो हमारी दोस्ती का एक अलग रास्ता इसलिए मिला क्योंकि हमने बोला कि चलो हम बच्चों का भविश्य बदलने की कोशिश करते हैं उनको करने की पढ़ाने की कोशिश करते हैं और आज हम हजारों बच्चों को पढ़ाएं भी So my request to everyone जो भी listeners है या हमें सुन पा रहे है आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है देश का mentor बनने का मौका मिला जा रहा है हम लोग हमेशे शिकायत करते है कि भीया यार हमारे लिए फलाना आद भी कुछ नहीं करता हमारा ये हग बनता है देश के mentors का platform नहीं बनाया है बल्कि आपके लिए एक platform बनाया है देश के लिए कुछ करने का So be a part of it चुनिये उन बच्चों को आज हर एक बच्चा गर आप एक भी बच्चे को दिशा दे पाते हैं और उसे बना पाते हैं So I think उसे बड़ी देश भक्ति वाली कोई फिली नहीं होगी और उसे बड़ा देश को योगदा नहीं होगा अगर आप वो कर बाएं So I think it's a great opportunity I feel blessed कि आज Under the leadership of Arvind Sir, Manish Sir and Raghav Bhai They have given me an opportunity कि मैं और हजारों नहीं लाखों लोगों तक लाखों Students सक पहुंच पाऊं और उनके mentor बनने की कोशिश कर पाएं So I think together we can And we will बोल देना कि जो मुश्किल में साथ में खड़ा वोही सबसे बड़ा So I think वो समय आ गया है कि हमें सब के साथ में खड़े होना है And you know, कर के बताना है So thank you so much for this sir Sir, any discussion about Are you interested in fantastic elections Either you or anybody Sir, I think I think Sir, I think I think I think Sorry, yeah Sir, I think it's a question No, nothing, there's nothing political I always maintain Indian करता रहा हूं कि लोग हमेशा बोलते हैं कि आप कुछ अच्छा काम करना है तो पॉलिटिक्स में आइए या क्यों नहीं आसकते हैं बहुत कमाल का फिला And I think अगर आपाएं तो आपाएं तो आपाएं तो आपाएं But as of now We haven't discussed anything political अगर पाएं तो आपाएं तो आपाएं And this is above all Sorry sir Sir मुझे ना मैं बता रहा हूं पिछले जब मैं बुझे पता भी नहीं था तब से मुझे आफ वर्स आती रही है लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं करने का और इसले गर भी प्लिटिक्स नहीं करने का तो आपाएं काम की सालिब करी है मुझे ऐसा लगता है कि जिसकी सोच है उसको दिशा अपने आप दिख जाती है और जो अरिंसर की लिडर्शिप में डेली में हुआ है वो किसी को बदानी के जुरूती है मुझे लगते हैं ना सिर्फ पंजाब देश के हर कोने में होना बड़ा इंपॉर्टेंट है हर एक जी सब्सक्राइब कर देश के में पर्टी के लिए अभी जो लॉंच होगा इसका देश के में टॉर्ज का जैसे मैंने बताया कि सोनु जी उसके ब्रैंड एमबसेडर हैं लगबग एराउंड मिड सेप्टेंबर डेट अभी फिक्स कर लेंगे उसका प्रोग्राम का लॉंच होगा अभी पाइलेट प्रोजेक्ट हमने किया था पिछले एक डेड़ साल से वो पाइलेट प्रोजेक्ट बहुत सकसफुल रहा हमारा जो मेंटोर्स थे उनके भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छे थे जो बच्चे थे उनके भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छे थे तो मिड मुलाकात हम देड़ घंटा बैठे लेकिन हम ये मेंटॉर वाले कारेकरम में और इंके काम को सुनने में और उसमें इतनी जादा मश्बूल हो गए वो डिसकस करने का मौका नहीं मिला बट उसको फाइनलाइज करने के पहले भी विल डेफिनिटली शो इटो इटो में और है व क्या हैं ये थाई प्रड़ एकर? रहा बलकुल है हम रोल रही है थैंक य। मैं य। थाई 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 प्रड़ प्रड़ थाई